नमस्कार दोस्तो दोस्तो हमारे चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है दोस्तो आज की इस विडियो में मैं आपको एक ऐसे नुष्खे के बारे में बताऊंगा एक ऐसी दवा के बारे में बताऊंगा जो आपकी सरीर की Codiovascular Disease के लिए एक बहुत ही महत्यपून दवा की तरह काम करती हैं और यदि मैं बात करूँ एलोपेथी के अंदर भी बहुत सारी ऐसी दवाईया हैं जो इसी नुस्खे के बेस पर बनाई जाती हैं और ये नुस्खा ना सिरफ आपके काडियो वस्कुलर डिजिस के उपर काम करेगा बलकि इसके इलावा भी आपके स्रीर की ओवराल हेल्थ के लिए काम करेगा दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जिस नुस्खे की बात कर रहे हैं उसे नुस्खे को बनाने की जो पहली मुखे समगरी है, दोस्तों वह है अरजुंकी चाल. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि अरजुंकी चाल क्या होती है? आपको इसका प्रियोग करना कैसे है? इसको कितनी मात्र में आपको लेना चाहिए? किन-किन बीमारियों में ये आपको फाइदा करेगी और किन लोगों को अरजुन की चाल का प्रियोग नहीं करना चाहिए तो चले दोस्तो टाइम वेश्ट ना करते वे शुरू करते हैं आज की अपनी इस वीडियो दोस्तो यदि हमारी काडि वस्कलर हेल्थ की बात की जाए तो उसके लिए जो सबसे पहली दबा या जो सबसे पहला नुस्का हमारे मन में हमारे दिमाग में आता है वो आता है अरजुन की चाल के बेस पर और आपने अरजुन की च्छाल के बहुत सारे फाइदे ओलडी सुनोंगे दोस्तो जो इसका पेड़ होता है वो नीम या बर्गत की तरह है इतना ही बड़ा होता है अगर मैं बात करूँ जो इस पेड़ की च्छाल होती है हम उसका ही नुस्खे के लिए परियोग करते हैं और वो ही है में ओस्ती जिसका आपने भी परियोग करना है दोस्तो अरजुन की च्छाल जैसे जो दिल की बिमारियां होती है दिल से जुड़ी हमारी कोई भी बिमारी होगी जैसे कोलोस्टोल से जुड़ी बीमारियां हो गई, बिलर्ड प्रेसर से जुड़ी बीमारियां हो गई, या दिल की कोई भी बीमारी हो गई, इन सम्में अरजुन की चाल बहुत अधिक फाइदेमन्द हैं, और अलोफिती में इसकी बेस पर बहुत सारी दवाईयां बना जात अरजुन की चाल का प्रेयोग दिल की बीमारियों के लिए हजारों सालों से आयूरवेद में होताया है, लेकिन पहले ये लोग ये बोलते थे कि इसका कोई भी साइन्टिपिक परमान नहीं है, लेकिन यदि मैं आज की डेट में बात करूं, तो इसके उपर दो सोद उससे हुआ क्या कि उनकी हेल्थ में जब उनको बाद में चेक किया गया, तो उसमें LDL, कोलोस्टोल की मातरा, टोटल कोलोस्टोल की मातरा और बैड कोलोस्टोल की मातरा कम पाई गई, यानि इससे ये साबित हुआ, उसके बाद भी कुछ लोगों ने ये कहना सुरू कर दि उन सो लोगों को हर रोज तीन ग्राम अरजुन की चाल का पावडर दिया गया और उसका रिजल्ट ये हुआ कि उन सब लोगों में जो BP की समस्या है जो उपर वाला BP होता है वो नॉर्मल पाया गया उनके LDL कोलोस्टोल की मात्रा सही हो गई उनका जो हाई कोलोस्टोल था वो कोलोस्टोल को हो सही करना हो blood pressure की समस्या हो या दिल के heart block is heart attack जैसी कोई समस्या हो आप उसमें दिल के इन बीमारीों के लिए अरजुन की चाल का प्रयोग कर सकते हैं वो हम आगे बताएंगे कि अरजुन की चाल को लेने के क्या क्या तरीके हैं दूसरी अगर मैं बात करूं अरजुन की चाल में जो एंटुक्सिन्ट होते हैं वो बहुत भरपूर मातरा में होते हैं और दोस्तो एंटुक्सिन्ट हमारे स्रीर के लिए बहुत अधिक जरूरी होते हैं क्योंकि ये एंटुक्सिन्ट फ्री रेडिकल से लड़ते हैं और ये free radicals अब आपके मन में सवाल आएगा कि ये free radicals क्या है दोस्तो free radicals वो molecule होते हैं जिनके कान हमारे स्रीर में chronic बीमारियां पैदा होती हैं यानि हमारे स्रीर में जो भी chronic बीमारियां पैदा होती हैं जैसे diabetes, arthritis या कोई भी अन्यगंभी रोग, cancer इन सब का जो कान होता है वो free radicals होते हैं और जो antioxidant होते हैं वो इन free radicals को neutralize करने का काम करते हैं जिससे हमारा स्रीर बीमारियों से बचा रहते हैं जो अगला फाइदा अरजुन की चाल का है दोस्तो वो है आपके blood sugar level को कम करने के लिए दोस्तो अरजुन की चाल में ऐसे गुन भी पाय जाते हैं जो आपके blood sugar level को control कर सकते हैं ऐसा एक सोध चूहों के उपर हुआ और उसमें ये पाया गया कि अरजुन की चाल का powder को देने से उनका जो blood sugar level है वो normal आया यानि ये fasting जो blood sugar होता है उसको manage करने का काम करती है लेकिन इसके उपर अभी तक कोई भी मुनिश्यों के उपर कोई सोध नहीं हुआ है तो हम परमानी तोर पर नहीं कह सकते हैं अरजुन की चाल का यह गुन है कि यह kidney और हमारे liver की शंता को बढ़ा देती हैं जिससे कि हमें blood फाइदा करती हैं दोसरा अरजुन की चाल वात और पित को भी balance करने का काम करती हैं दोस्तो हमारे सिरे में आप ये तो जानते होंगे कि वात और पित के कान हमारे सिरे में बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं जैसे घुटनों का दर्द घुटनों में घ्रीज की कमी ये सब आपको अर्जुन की चाल का प्रियोग करना चाहिए। कम करने का काम करते हैं तो देखा दोस्तो अरजुन की चाल हमारे स्रेर के लिए कितनी फाइदिमंद है यदि आप अरजुन की चाल का परियोग करते हैं तो इससे आपके चहरे पर भी गलो आता है आपका चहरा भी निकर जाता है अलर्जी जैसे समस्याओं से भी ये आपको बचा करकती हैं अब बात आती हैं कि आपको अरजुन की चाल का प्रियोग करना कैसे चाहिए दोस्तों अरजुन की चाल का प्रियोग आप चार तरीके से कर सकते हैं पहला तरीका ये है कि आप अरजुन की चाल्का 3-5 ग्राम पावडर लें और 1 गिलास पानी के साथ उसको सुबhr खाले बेट पीजाए, पहला तरीका. दूसरा तरीका ये है की आप एक चम्मच पावडर लें और सुबे खाली पेट हलके गुनगुने पानी में उसको घोल कर उसको पी जाएए तीसरा तरीका ये है ये आप एक चम्मच तीन से पांच ग्राम अरजुन की चाल का पावडर लेकर उसको रात भर के लिए एगिलास पानी में भीगो कर रख दें और सुबे खाली पेट उस पानी को उबाले और उसको गटगट करके पी जाएं चोथा जो तरीका है वो है अरजुन की चाल का काड़ा बनाना आप काड़े को भी दो तरीके से बना सकते हैं पहला तरीका ये है कि आप अरजुन की चाल का कोई टुकड़ा या पावडर लेकर एगिलास पानी में उसको रात भर के लिए भीगो कर रख दें और उसको सुबे उबाले जब तक वो आदा नह रह जाए और जब वह पानी आदा रह जाए तब आप उसको गटगट करके पी जाएं सुबे खाली बिल दूसरा तरीका आप सुबे ही एक टुकड़ा लेकर अरजुन की चाल का उसको आप एक गिलास पानी में बाले और उसको पावर बढ़ाने के लिए आप उसमें एक चुटकी दालचिनी का प्रियोग करें क्योंकि यदि आप इसमें दालचिनी का प्रियोग करेंगे तो उससे क्या है कि इस नुस्खे की पावर बहुत आदिक बढ़ जाएगी और जिससे ये आपके स्रीर के लिए बहुत फाइदेमन तरीके से काम करेगा और आप उस पानी को तब तक उबालें जब तक कि आपने एक गिलास पानी लिया था और वो उबल उबल कर आदा नहर जाए और जब वह पानी आदा रह जाए तब आप उसको चान कर उसका सेवन करें इन चार तरीकों में से आप किसी भी तरीके से अरजुन की चाल का परियोग कर सकते हैं पर आप इस बात का ध्यान जरूर रखें कि उसके अंदर एक चुटकी दालचीनी के पाउडर का परियोग जरूर करें इससे आपको और भी अधिक फाइदा होगा दोस्तों ये तो हो गए अरजुन की चाल के फाइदे और आपको अरजुन की चाल कैसे लेनी चाहिए अब बात आती है कि किन लोगों को अरजुन की चाल का परियोग नहीं करना चाहिए जो भी लेडिज गर्वाती हैं उनको अरजुन की चाल का परियोग नहीं करना चाहिए बिना अपने डॉक्टर के सलागे दूसरा, 12 साल से उमर के कम बच्चों को भी अरजुन की चाल का प्रियोग नहीं करना चाहिए ये दो लोग छोड़कर बकी हर कोई व्यक्ति अरजुन की चाल का प्रियोग कर सकते हैं तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और इस बेल की आइकोन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वडियो की नोटिफिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों